अब रिवेन कैसे वाप लोग दोस्तों गर आप भी किसी भी फोटो में अपना फेस आड़ करना चाहते हो तो गई आज मैं आपको बिल्कुल आसान तरीका बताने वाला हूँ कि कैसी आप किसी भी फोटो में आप अपना फेस या फिर अपने पार्टर के साथ कोई भी फेस कि अपने नाम से यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा नाम यहाँ यहाँ पर इस फोटो जनरेट किया जनरेट करने के बाद गई यहाँ पर इस फोटो के अस्थान पर यहाँ पर जो लड़का बैटा हुआ है उसके अस्थान पर मैंने अपना फोटो एड़ कर दिया और यहाँ पिलकुल यहाइच कोई पहार नहीं सकता कि मेंने इसको एडिम्ट किया है आप यहाँ पे किसी भी फोटो में किसी का भी फेस कर सकते हो तो है यह तो अपना प्णा फोटो में मैंने अपना बनके तैयार हुआ गई जम यहां पर रियल लग रहा है गई जी यहां पर आप देख सकते हो रस्मी का मंदाना कोई बताई नहीं सकता कि इस फोटो को मैंने एडिट किया हुआ है आप आई नहीं आप किसी का भी वरजिनल फोटो निकाल कर वहां पर भी अपना फेस एड कर सक है जिसका लिंक मैंने वीडियो को डिस्किप्सन में उपर आई बटन में दे रखा है वहां पर जाके आप इस तरह से एडियाई फोटो जनरेट कर सकते हो तो गईज आई शुरू करते हैं वीडियो को किसी भी फोटो में अपना फेस डालने के लिए सबसे पहले आपको अपने पार्टनर के साथ अपने फोटों जायते हैं चाहते हो जिरिए इक से अधिक फोटों में अपने पार्टनर के साथ तो अपने फोटो को एड़ करना चाथे हो तो कई यहां पर आपको multiple फेसवैब पर click करना है इस पर click करने के बाद गई जाप के सामने थोड़ा सब processing लेगा कि यहां पर आप जिस फॉटो में अपना फेस एड़ करना चाहते हो उस फोटो को यहां पर सिलेक्ट करना होता है तो एनहिन पर खाल की इमेज्ट पर क्लिक्क कर दे ना है फिर इसके बाद गायज आपका गैलरी ओपन हो जाएगा उपन होने पर गैज आप आपको फोतो यहां पर अपलोड भूर उने के बाद गैजिए आपको यहां पर करना सकते हो ऐस्थान के बघल में एक प्लस का आइकन गाए डिखाई देगा आपको इस पर किलिक करना है इसके बाद गईज यहाँ पर आपको अपना फोटो एड करना है एड करने के बाद गईज यहाँ पर डन कर देना है डन करने के बाद गईज यहाँ पर आपको यह जो लड़की का यहाँ पर फोटो दिखाए दरा है तो गैज यहाँ पर आपको करना क्या है गल्स के बगल में प्लस का आइकन जो दिखाए दरहा आपको इस पर किलिक करना है फिर आपको अपने पार्टनर का फोटो यहाँ पर एड कर लेना है तो गैज यहाँ पर मैं एक फोटो एड कर लेता हूं तो गैज यहाँ पर मैं तो गैज आपको स्वैप और फोर क्रेडिट कर आपशन मिलेगा आप को इसे पिलिक करने के बाद लेंगे थोड़ा सा पता है एक्स पोड़ा सा नहीं होना है तो ड paints यहां पर दिखुड़ा सा आपको कर दिया यहां पर top pen से सिंग लेता है फिर आपका फोटो आपके सामने यहां पर जनरेट हो जाएगा तो गैज बिलकुल ही आसान है आपको ज्यादा परिसान नहीं होना है तो गैज अगर आप भी इस तरह से AI फोटो जनरेट करना चाते हो तो गैज इसके लिए मनें आलरेडियो वीडियो बना र जाएगा देखिए गैज यहां पर यह फोटो यहां पर क्रियेट हो गया है अब आपको यहां पर करना क्या होता है आपको यहां पर डाउनलोड बटन पर किलिक कर देना है तो आपको फोटो यहां पर डाउनलोड हो जाएगा